Hong Kong stock market suffers its worst day in 16 years. Stocks plunged more than 9%. Oil prices also
ऐसा लग रहा है कि सारी दुनिया ने, यानी कि सारी चाइनीज की जो दुनिया है ये वाली, इन्होंने सोच लिया है कि अब हमने काम करने नहीं जाना है। स्टॉक मार्केट में लगेगा तो एक स्टिमुलस पैकेज से एक बहुत मैसिव बूस्ट मिलने वाला है स्टॉक मार्केट को। लेकिन एक्चुअल में हुआ उल्टा ही। बाकी जो होता है ना कि खोदा पहाड़ निकली चूहिया, वो वाला काम हो गया चाइनीज के साथ। जो बिग बैंग एक स्टिमुलस पैकेज आना था चाइना के अंदर, वो नहीं दिया गया।
अब तक आप इंडिया के साथ रिलेशन अच्छे नहीं करेंगे, आपके मुल्क की इकनॉमी कभी ठीक नहीं होगी।
तो ये जो कंट्रीज़ हैं ये इंडिया के बगैर सर्वाइव नहीं कर सकती।
पहले हमने आपको पीडब्ल्यूसी के पे बात की थी, फिर हमने आईबीएम पे बात की थी। अब ये चीज सिस्को पे आ गई है। सिस्को ने चाइना में बड़ा रिट्रेंचमेंट किया है और अब ये माना जाता है कि सिस्को के पास चाइना में रेजिडुअल स्टाफ है। चाइना में धीरे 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 व्यवसाय जो है, जो बिजनेस है, वो कम होता जा रहा है। सिस्को जैसी कंपनियां वहां रुकती है जो अपकमिंग मार्केट्स हो, जहां वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग काफी हो, <clears throat> जहां चीजें बहुत हो रही हो, जहां इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे काम हो रहा है, जहां एआई पे काम हो रहा है।
आज क्या हुआ, चाइना ही ले डूबा। चाइना ने बड़ी पिटाई दिख रही है चाइना में, चाइना ने बड़ी गिरावट दिखाई है दोस्तों।
थे। सारा दिन एक ही काम हुआ है। इवन मैं अपनी वाइफ को लेकर हॉस्पिटल गया हूं क्योंकि आपको मैंने बात बताया कि उसकी तबीयत खराब है। वहां पर डॉक्टर के पास लाइनें लगी हैं, वो स्टॉक देख रहा है, टाइम ही नहीं है, और जो बाहर खड़े हैं वो भी स्टॉक देख रहे थे। ये हालत देखी है मैंने आज पूरे मार्केट के अंदर।
और आपने जिस जगह पैसा लगाया वो टैंक कर गया, वो टूट।
मेरे पास सोने की खदान है, ठीक है जी, सोना मिल गया यहाँ पे। अब मुझे सबसे पहले क्या चाहिए? मुझे सबसे पहले चाहिए माइनिंग इक्विपमेंट। अगर माइनिंग इक्विपमेंट नहीं होगा तो सोना निकालूंगा कहां से?
और हम तो कहते हैं कि इंडिया पाकिस्तान को एक्सेप्ट कर नहीं पा रहा।
जब इंडिया को पाकिस्तान को क्यों एक्सेप्ट करेगा? हम तो भिखारी हैं, वो पाकिस्तान की तरह ही अपने आप को भिखारी तो नहीं बनेगा ना।
नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। जैसा कि आपने वीडियो में देखा, एक हफ्ते की छुट्टी के बाद चीन का मार्केट धड़ाम से गिर गया। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने जो पैकेज चीन की इकोनॉमी को ट्रैक पर लाने के लिए जो दिया था वो बर्बाद होता दिख रहा है। लगभग तीन ट्रिलियन से ज्यादा पैसा चीनी सरकार ने मार्केट में इन्वेस्ट किया था, जिससे चीन की हालत में सुधार आ सके, लेकिन सब पानी में जाता दिख रहा है। पिछले दो दिनों में हांगकांग के शेयर बाजार में ग्यारह परसेंट से ज्यादा का गिरावट देखा गया है। वहीं शंघाई कॉम्पोजिट इंडेक्स में आज छह परसेंट से ज्यादा गिरावट देखा जा रहा है और जो लगातार अभी तक गिर रहा है। वहीं भारत के शेयर बाजार में छह दिन में चल रहे गिरावट का सिलसिला आज थम गया। चीन की हालत देखने के बाद निवेशकों ने अपना पैसा निकालना चीन से शुरू कर दिया है। बुधवार को शेयर इंडेक्स में सबसे ज्यादा गिरावट आई है, क्योंकि डेटा ने पता चला है कि गोल्डन वीक की छुट्टियां के दौरान खर्च अभी भी कोविड के पूर्व स्तर पर नहीं पहुंचा है। सेक्टर के प्रदर्शन को ट्रैक करने वाले एक इंडेक्स में 7.8% की गिरावट आई है। अलग से प्रॉपर्टी शेयर बाजार में एक और बड़ी गिरावट थी। CSI 300 real estate index में 9.7% की गिरावट आई है।
आपको मैंने बताया था कि चाइना के अंदर ऐसी एक लहर है कि भाई स्टॉक मार्केट खुले और हम सारे इसके अंदर कूद जाएं।
आज पहला दिन था, स्टॉक मार्केट खुली भी, और आपको मैं बता नहीं सकता हूं कि क्या सीन था। कुछ चीजें मैंने प्रेडिक्ट करी थी, वैसा ही हुआ। लेकिन ऐसा लग रहा है कि सारी दुनिया ने, यानी कि सारी चाइनीज की जो दुनिया है ये वाली, इन्होंने सोच लिया है कि अब हमने काम करने नहीं जाना है। इतना इलेक्ट्रीफाइंग ये मोमेंट था आज का, मैं बता नहीं सकता हूं। एंड एवरीबॉडी वाज एक्सपेक्टिंग। सात दिन की छुट्टियां थी यहां पर, सात दिन के बाद पूरा का पूरा कंट्री आज खुला और ऐसा लग रहा था जैसे कि सबको स्टॉक मार्केट का फीवर आ गया हो। फीवर मैं क्यों बोल रहा हूं कि जो स्ट्रीट्स हैं, जब छुट्टियों के बाद दोबारा से कंट्री खुलती है तो पूरी सड़कें भरी होती हैं, बिजनेसेस जो हैं वो भरे होते हैं, दुकानें चल रही होती हैं, क्योंकि लोगों ने अपनी शॉपिंग करनी होती है दोबारा से। किसी ने स्कूल जाना है, किसी ने कॉलेज जाना है, किसी ने अपने कंपनीज में जाना है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है। लेकिन दुकानें बंद थी आज, ऑफिसेस आधे से ज्यादा खाली थे, फैक्ट्रियों के अंदर काम करने के लिए कोई आया ही नहीं, क्योंकि हर एक आदमी अपने अपने घर में अपने ट्रेडिंग के जो स्टॉक ट्रेडिंग होती है उसके ऐप्स को खोलकर बैठे हुए थे। और ऐसे लग रहा था कि सभी लोगों को लग रहा है कि भाई ये जो मार्केट जो ऊपर इंक्रीज करने वाली है, जो प्रेडिक्शन थी सभी की, वो उसको हम एनकैश करें, पैसा बनाएं। और मैंने आपको पहले बोला था कि पहले ही दिन तीन ट्रिलियन से ज्यादा पैसे लगने वाले हैं, टर्नओवर होगा, और हुआ भी ऐसा ही। एक ही दिन में साढ़े तीन ट्रिलियन का इन्वेस्टमेंट हुआ है इन स्टॉक्स, और जैसे बोला था वैसा ही हुआ। मैंने तीन बोला था, साढ़े तीन हो गया। अब आते हैं उसके बाद कि जो चाइना का जो बिजनेस लैंडस्केप है, ऐसा लग रहा था जैसे आज एक पॉज आ गया हो। सबको ऐसा लग रहा था कि एक सुनामी आने वाली है पैसों की, और हुआ भी ऐसा ही। पहला ही दिन सभी ने जितनों ने पैसे लगाए थे उन्होंने स्टॉक की गेम में, जिसको बोलते हैं, डूब गए। सुनामी आया, पहले ही घंटे में दस परसेंट से ज्यादा इंक्रीज हो गया। जैसे ही दस परसेंट इंक्रीज होता है दोस्तों, चाइना में एक ब्रेकर लग जाता है, उसको ट्रेडिंग को उसी दिन बंद कर देते हैं ताकि स्पेकुलेशन वाले लोग अंदर ना घुस सके। जैसे ही नाइन पॉइंट सेवन परसेंट आया, एकदम से मार्केट ने गिरना शुरू कर दिया। उसके बाद फिर राइज किया। ये पिंग पोंग पूरा दिन चलता रहा। कई कई लोगों ने तीस तीस परसेंट आज प्रॉफिट कमाया है एक दिन के अंदर। और जो ये सारे स्टॉक ब्रोकर थे, बल्ले बल्ले हुई हुई पड़ी थी उनकी। अब हुआ क्या है, जो कंपनीज हैं, मेरी अपनी कंपनी में जो लोग काम करते हैं, उन्होंने फोन कर दिया, सर हमारी तबीयत खराब है। जिसने फोन उठाना था एचआर वाले ने, उसने हमें फोन कर दिया कि सर मेरी भी तबीयत खराब है। और मैं समझता था कि आज सबने स्टॉक की गेम ही खेलनी है। और ये जो एक गर्मा गर्मी है, जो चाइनीज गवर्नमेंट ने एक पैकेज दिया था, उसके कारण ये गर्मी आनी शुरू हो गई है। यहाँ पर, यहाँ पे चीजों का इंक्रीज होना शुरू हो गया। थे सारा दिन एक ही काम हुआ है। इवन मैं अपनी वाइफ को लेकर हॉस्पिटल गया हूं, क्योंकि आपको मैंने बताया कि उसकी तबीयत खराब है। वहां पर डॉक्टर के पास लाइनें लगी हैं, वो स्टॉक देख रहा है।
टाइम ही नहीं है, और जो बाहर खड़े हैं वो भी स्टॉक देख रहे थे। ये हालत देखी है मैंने आज पूरे मार्केट के अंदर। अब मार्केट को तो दस परसेंट से ऊपर राइज करना था, किया क्यों नहीं? उसका रीजन बताता हूं मैं आपको। आज गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि वो सुबह दस बजे वो अपने एक नया पैकेज अनाउंस करने वाले हैं कंट्री के लिए। मैं क्यों बोला था कि no one is going to work, इसका मतलब है एक मतलब ये था, लोगों को लगता था कि गवर्नमेंट एक बहुत बड़ा पैकेज दो ट्रिलियन या तीन ट्रिलियन का देने वाली है और ये जो पैसा है जब मार्केट में आएगा ये सारा स्टॉक मार्केट में लगेगा, तो एक स्टिमुलस पैकेज से एक बहुत मैसिव बूस्ट मिलने वाला है स्टॉक मार्केट को। लेकिन एक्चुअल में हुआ उल्टा ही। बाकी जो होता है ना कि खोदा पहाड़ निकली चूहिया, वो वाला काम हो गया चाइनीज के साथ। जो बिग बैंग एक स्टिमुलस पैकेज आना था चाइना के अंदर वो नहीं दिया गया, और जो मार्केट पहले दस परसेंट एकदम से पहले घंटे में उठी वो एकदम से नीचे गिर गई कि यार पैकेज तो आया नहीं है, अब करेंगे क्या। उसके बाद फिर जो इन्वेस्टर्स थे उन्होंने अपने आप ही रैली करनी शुरू कर दी और स्टॉक्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। भाई पैकेज चाइना ने नहीं दिया, स्टॉक मार्केट हांगकांग की गिर गई, दस परसेंट गिरी है एक दिन के अंदर स्टॉक मार्केट, यानी कि चाइना की दस परसेंट इंक्रीज कर गई, हांगकांग की दस परसेंट नीचे गिर गई।
पहले हमने आपको पीडब्ल्यूसी की पे बात की थी, फिर हमने आईबीएम पे बात की थी, अब ये चीज सिस्को पे आ गई है। सिस्को ने चाइना में बड़ा रिट्रेंचमेंट किया है और अब ये माना जाता है कि सिस्को के पास चाइना में रेजिडुअल स्टाफ है। सिस्को यही कंपनी है जिन जो नहीं जानते, दुनिया का सबसे बड़ी कंपनी जो नेटवर्किंग इक्विपमेंट बनाती है, रूटर्स वगैरह बनाती है। 140 कंट्रियों में सिस्को के दफ्तर है, 140 कंट्रियों में, लगभग लगभग पूरी दुनिया में सिस्को है। क्यों बैठा है? क्योंकि कई सारे कारण हैं इसको। देखिए, चाइना में धीरे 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 व्यवसाय जो है, जो बिजनेस है, वो कम होता जा रहा है। सिस्को जैसी कंपनियां वहां रुकती है जो अपकमिंग मार्केट्स हो, जहां वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग काफी हो, <clears throat> जहां चीजें बहुत हो रही हो, जहां इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे काम हो रहा है, जहां एआई पे काम हो रहा है। अब एआई को चलाने के लिए आपको आईओटी चाहिए, that is internet of things. <clears throat> और आईओटी आपका तभी चलता है जब आप मतलब कई सारे गीगाबिट्स और टेराबिट्स ऑफ डाटा आप रोज एआई को फीड कर सको। वहां सिस्को जैसे लोगों का काम आता है। अब यहाँ एआई पे प्रतिबंध आ गया, एआई पे प्रतिबंध आ गया तो आईओटी पे प्रतिबंध आ गया, आईओटी पर प्रतिबंध आ गया, तो कहीं ना कहीं जो डाटा कलेक्शन या डाटा एक्यूमुलेशन की कैपेबिलिटीज है उन पे उन पे फर्क पड़ गया। और अगर डाटा एक्यूमुलेशन, कलेक्शन या एक्सपेंशन नहीं हो रहा तो सिस्को का कोई काम ही नहीं। अब हिंदी में समझाऊं तो ऐसा समझिए, मेरे पास सोने की खदान है, ठीक है जी, सोना मिल गया यहाँ पे। अब मुझे सबसे पहले क्या चाहिए? मुझे सबसे पहले चाहिए माइनिंग इक्विपमेंट। अगर माइनिंग इक्विपमेंट नहीं होगा तो सोना निकालूंगा कहाँ से? तो जो सिस्को ये मान लीजिए माइनिंग इक्विपमेंट बनाती है, पर अगर मेरी खानों में सोना ही नहीं बचा तो माइनिंग इक्विपमेंट की कंपनी करेगी क्या? होगा भाई मेरा तो काम ही नहीं यहाँ पे।